करनाल के समीप गाउं काश्वा में भिजली की हाई वोल्टेस तारों की चपेट में आने से सिम्रन को और नामक यूवती की मोथ हो गई जिसके बाद गाउं में हड कंप मच किया गरामिनों ने घटना की जानकारी पुलिस को दी जिसके बाद पुलिस ने मोके पर पहुच कर कारेवाही करते हुए शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है पुलिस जांच अधिकारी ने जानकारी देते हुए बताये कि उन्हें सूचना मिली थी कि मंदिर के उपर सिम्रन को और सफाई कर रही थी तो अचानक उसकी जाडू हाई वोल्टेज तारे जोकी मंदिर के उपर से गुचर रही थी उनसे टकरा गई जिससे करंट आने से यूप्ती की मौके पर ही मोत हो गई वही ग्रामिनों ने यूप्ती की मोत के बाद रोश्यक्ट करते हुए कहा कि कई बार बिजली विभाग से इनतारों को हटाने की मांगी गई है प्रंतु विभाग सिर्फ हाथसा होने का इंतजार करता रहता है उन्होंने कहा कि अगर जल से जल इन तारों को नहीं हटाया गया तो आगे भी हाथसे होने से गुरेज नहीं किया जा सकता लड़की की मोत के बाद गाउं में दैशत का महोल बना हुआ है और प्रशासन से मांग की जारी है कि बिजली की तारों को जल से जल हटाया जाए सब्सक्राइब करें उन्होंने कोई सुनवाई निकी इस वजा से आज हमारे एक बच्चे की दिर्द्दनाग्स हौल से में मोत हो गई है तो प्रशासन क्या मांग करेंगे आप प्रशासन से हम यहीं कहते हैं कि हमारे को इनसाब मिलना चाहिए सरकार की तरफ से एक तो इता सब्सक्राइब करेंगे तो वहीं क्या मामला से सब्सक्राइब करेंगे इस सुचना प्रफ टाने में सिम्रण और लड़की डाट्राव शेरी गुट्चरन सींग काश्वा में लाली माता मंदर के पास मंदर को सुफाए कर रही है से घारजारव गोडर रही कि दो रही है सब्सक्ति पर क्या करवाइब रनेगी कि इसके अ करो एक तरी पर शेकश पर अनकित करेंगे नहीं है एसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें थान्य वाल राजगराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइब